हेलो फ्रेंड्स, रेलवे सुरक्षा बल में वैकेंसी निकल कर आ रही हैं, जिसमें आप कैसे आवेदन कर पाएंगे। शुरुआत हो चुकी है फॉर्म भरने की, तो इसकी जो है अंतिम तिथि क्या है, कैसे फॉर्म को आप फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आज हम बताने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जैसा कि रेलवे सुरक्षा बल, railway protection force rpf जिसको हम शॉर्ट भाषा में कहते हैं, इसमें वैकेंसियां निकाली गई हैं। वैकेंसियां जो हैं इसमें देख सकते हैं, रेलवे सुरक्षा बल और रेलवे सुरक्षा विशेष बल में कांस्टेबल कार्यकारी भर्ती के लिए वैकेंसी निकल कर आ रही हैं। इसके जो आवेदन की शुरुआत हो रही है 15/4/2024, आज से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। अंतिम तिथि इसकी जो है 14/5/2024 है, यहाँ पर बताया गया है। और संशोधन शुल्क के भुगतान के सहित आवेदन पत्र यहाँ पर दिए गए हैं। सुधार विंडो जो आपकी होगी वो 15/5/2024 से 24/5/2024 तक के लिए यहाँ पर निर्धारित की गई है। तो इसकी शुरुआत 15/4/24 से हुई है। वेतन की बात करते हैं तो यहाँ पर दिया गया है, वेतन के बारे में बताया गया है। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें दिया है पद का नाम कांस्टेबल कार्यकारी, सातवें सीपीसी में पे लेवल थर्ड है और इक्कीस हजार सात सौ रुपये प्रारंभिक वेतन यहाँ पर दिया गया है। चिकित्सा मानक बी वन है। और एज की बात अगर हम करते हैं तो एज इसकी जो है 18 से 28 वर्ष यहाँ बताई गई है। और उसके बाद में यहाँ पर 4208 पोस्टों पर भर्तियां होने जा रही है। अब आप लोग इसमें कैसे आवेदन करेंगे, आवेदन करने के लिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हम आते हैं। यहाँ पर लिखा है R R B apply dot G O V dot in, आप लॉगिन करेंगे, यहाँ पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर देखेंगे लिखा हुआ है अप्लाई। अप्लाई पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ देखते हैं लिखा है create an account, already have an account. Create an account पे हम क्लिक करते हैं। जैसे आप क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ लिख करके आ जाएगा candidate who have already created an account for CEN one zero one दो हजार चौबीस। अगर आपने एएलपी और टेक्नीशियन के लिए आवेदन किया है और आपने अकाउंट क्रिएट कर लिया है तो अकाउंट क्रिएट करने की आपको आवश्यकता नहीं है। आप ऑलरेडी वाले पे जाएंगे और वहां से लॉगिन करेंगे। अगर आप न्यू अभ्यर्थी हैं, इसमें आवेदन करने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पर एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। यहाँ से आप नेशनलिटी को सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ से आपको अपना नाम भरना है, पूरा नाम भरना है। रीटाइप फुल नेम में भी वही नाम भरना है जो आपने इसमें भरा है, जो आपने यहाँ पर फिल किया यही आपको यहाँ पर फिल करना है। फिर लिखा है have you change your name, अगर आपने कभी नाम अपना बदला तो यस करेंगे, नहीं इसे नो कर देंगे। फिर यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है, रीटाइप डेट ऑफ बर्थ भी आपको डेट ऑफ बर्थ भरनी है। उसके बाद में नीचे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे, नेक्स्ट जब आएगा यहाँ से आप देख पाएंगे इसमें लिखा हुआ है जेंडर, तो आपको जेंडर सेलेक्ट करनी है। सेलेक्ट जेंडर, यहाँ से जेंडर सेलेक्ट करना है, यही रीसेलेक्ट में यहाँ पर पिता का नाम भरना है, रीटाइप फादर नेम, यहाँ पिता का नाम दोबारा भरना है। मदर नेम पर यहाँ पर भरना है आपको, माता का नाम भरना है, रीटाइप में भी माता का नाम भरना है आपको। फिर लिखा है आधार वेरिफिकेशन, आधार वेरिफिकेशन में आपको यहाँ से अपना आधार नंबर भरना है। अगर आपके पास में आधार कार्ड नहीं है, आप आधार नहीं देना चाहते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है I do not have Aadhaar card, इस पर क्लिक करेंगे।
अब do not आधार आप जैसे करेंगे तो यहाँ पर आईडी आ जाएंगी, driving licence, passport, PAN card, voter ID, यहाँ पर तमाम सारे ऑप्शन दिए गए हैं। किसी को आप एक सेलेक्ट करेंगे, जैसे आप पैन कार्ड देना चाहे पैन कार्ड सेलेक्ट करेंगे, उसका नंबर यहाँ भरेंगे, इश्यूइंग अथॉरिटी भरेंगे और उसका प्लेस ऑफ इशू कहाँ से जारी हुआ है। फिर आपको यहाँ अपनी मेल आईडी भरनी है और मेल आईडी भरने के बाद में आपको यहाँ से करना है जनरेट ओटीपी। ओटीपी जैसे आप जनरेट करेंगे तो आपके मेल आईडी पर एक ओटीपी आ जाएगा, इसे आपको यहाँ भर के वेरीफाई करना है। मोबाइल नंबर भरना, ओटीपी ले लेना, जनरेट ओटीपी करके यहाँ से इसको सबमिट कर लेना है। यहाँ से आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने में आपको कैपिटल, स्मॉल और स्पेशल कैरेक्टर का ध्यान देना है। जैसे इसमें लिखा हुआ है पासपोर्ट शुड बी, यहाँ पर लिखा है combination of capital letter, small letter, special character and number. तो जैसे मान लिया कि आपका नाम अमित है तो अमित में आप एक कैपिटल कर दें, बाकी अक्षर स्मॉल करके एट द रेट लगा के वन टू थ्री फोर कुछ भी आप लिख सकते हैं। और उसके बाद आपको कैप्चा यहाँ से भरना है और कैप्चा भरने के बाद में प्रीव्यू एंड क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। आप सबमिट करेंगे, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। हमने पहले से अकाउंट क्रिएट करके रखा है इसलिए हम इसे नहीं भर रहे हैं। आप लोग यहाँ से आप क्रिएट कर लेंगे। जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा फिर आपको यहाँ से लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन पर जाएंगे तो जो मोबाइल नंबर या मेल आईडी आपने दिया उसे आपको यहाँ भरना है, पासवर्ड जो क्रिएट किया उसे भरना है और उसके बाद कैप्चा भरना है और उसके बाद आपको लॉगिन कर लेना है। फिर यहाँ से हम लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो ये आपका जो फॉर्म है वो लॉगिन हो जाएगा। जैसे आपने एलपी और टेक्नीशियन के लिए आवेदन किया है तो आपको यहाँ से जैसे लॉगिन करेंगे इस प्रकार से खुलकर इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। फिर लिखा है यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन, इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो इसका नेक्स्ट स्टेप नीचे खुलकर आएगा। यहाँ पर दिया गया है दो पोस्टें जैसे इसमें बताई गई हैं कि सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट नोटिस यहाँ पर लिखा है जीरो वन दो हजार चौबीस सब इंस्पेक्टर के लिए दिया गया है और यहाँ पर कांस्टेबल के लिए दिया गया है। तो कांस्टेबल के लिए इसमें जो डिग्री रखी गई है वो उसमें हाई स्कूल इसकी योग्यता बताई गई है और आप अगर इसमें सब इंस्पेक्टर के लिए ग्रेजुएशन की डिग्री यहाँ मांगी गई है। इस पे आप जैसे हाई स्कूल एलिजिबल है यहाँ से क्लिक करेंगे, I am not currently debarred by any R R B R R C, फिर नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद में स्टेप्स खुलकर अगला आएगा। यहाँ से आपको क्या करना है कि जो डिटेल्स हमने पहले भर के रखी है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगी। जैसे लिखा है यहाँ पर कंट्री हमारी क्या है, कंट्री यहाँ बता रहा है, डेट ऑफ बर्थ, फिर यहाँ पर एज कितनी बन रही है बता रहा है, नाम, पिता का नाम, माता का नाम, सारी चीजें जो पहले से भरी गई वो यहाँ पर शो कर जाएंगी। आपको बहुत कुछ नहीं करना है। उसके बाद फिर कम्युनिटी आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। कम्युनिटी जैसे लिखा आपकी क्या है, ओबीसी, जनरल, एससी, एसटी जो भी आप पे लागू होता है। फिर क्रीमी लेयर अगर आप हैं तो यस नहीं नो कर देंगे। फिर यहाँ से अपना एड्रेस भरना है आपको, फिर उसका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर अपना पूरा पता भरना है यहाँ पर, फिर विलेज आपका क्या है, पिन कोड क्या है। उसके बाद में जैसे सेम एस आप करेंगे यहाँ पर सारी डिटेल्स आ जाएंगी। इस प्रकार से सब कुछ यहाँ पर आप भरा भराए पाएंगे जो आपने पहले से भर के रखा है। फिर सेव करते हैं।
फिर यहाँ मदर टंग्स बता रहा है, मदर टंग्स को हमने नहीं सेलेक्ट किया, तो मदर टंग्स क्या है उसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर सेव करते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद में फिर आगे डिटेल्स आएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि are you N E ex serviceman, आप एक सर्विसमैन है तो यस करेंगे, नहीं नो कर देंगे। Are you N person with benchmark disability अगर आप हैं तो यहाँ यस करेंगे, नहीं नो कर देंगे। तो इसमें आपको यस करना ही नहीं, अगर कोई दिव्यांग अभ्यर्थी तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे, यहाँ से आपको इसे नो ही रखना पड़ेगा। फिर यहाँ पर लिखा है are you N employee of Indian railway में अगर एम्प्लॉय है तो यस करेंगे। फिर यहाँ पर लिखा है name of the currently department, जहां से आप अगर जॉब कर रहे हैं तो उसके बारे में डिटेल्स कह रहा है, नहीं तो उसे आप छोड़ देंगे। फिर उसके बाद में यहाँ लिखा है बैंक डिटेल्स। अब बैंक डिटेल्स की जरूरत इसलिए होती है कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो उसमें पाँच सौ रुपये आपकी फीस डेबिट होगी। जब आप प्री एग्जाम में अपीयर हो जाएंगे तो आपकी फीस जो रिफंड होगी बाकी की दो सौ पचास रुपये, तो वो आपके बैंक खाते पर होगी, जो आपने यहाँ पर भरा है उसी के ऊपर वो रिफंड हो जाएगी। फिर यहाँ से सेव करना है और सेव करने के बाद में आपको यहाँ से नेक्स्ट कर लेना है। जब नेक्स्ट करके आप आएंगे आगे तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन आपकी बता रहा है। अब क्वालिफिकेशन क्या है, जैसे क्वालिफिकेशन इसके लिए हाई स्कूल यहाँ पर रखा गया है, पहले से हमने भर के रखा है, जैसे उसमें एलपी और टेक्नीशियन के लिए तो जो डिटेल्स आपने भरी हैं हाई स्कूल इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो यहाँ पर दिखा रहा है। अगर कोई गलती आपने कर दिया था फॉर्म भरने में तो आप यहाँ से एडिट कर पाएंगे, डिटेल्स को आप बदल देंगे, उसके बाद में अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद में यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद क्या करना है, आपको फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। अब वो फोटो और साइन भी आ जाएगी जो आपने पहले अपलोड करके रखा है, आपने जो फॉर्म भरा था वो सारी चीजें यहाँ पर आ जाएंगी, फोटो साइन है। इसकी अगर साइज की बात की जाए तो 30 केबी से 70 केबी के बीच में आपको सिग्नेचर को रखना है। इसी तरीके से यहाँ से आप देखेंगे फोटो के लिए भी बताया गया है कि जो फोटो आपकी हो छह महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए और यहाँ से आपका व्हाइट बैकग्राउंड के साथ में फोटो होना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके अपलोड करेंगे, फिर आप नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद में अपनी फीस को आप पेमेंट कर लेंगे और आपका फॉर्म जो होगा फाइनली पूरी तरीके से सबमिट हो जाएगा। इस प्रकार से आप फॉर्म को आसानी से भर पाएंगे स्टेप बाय स्टेप। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।